Hello friend, जय श्री अय्यर। आज मैं आपको Command Panel में ये हायरार्की के बारे में सिखाने वाली हूँ। हायरार्की को हम लोग अपने गिज्मो को ऑब्जेक्ट पे कहाँ पे भी सेट करने के लिए यूज़ करते हैं। जैसे हम लोग After Effects में एंकर पॉइंट का यूज़ करते हैं, सेम इसी तरीके से हम लोग यहाँ पे 3ds Max में ये हायरार्की के ऑप्शंस को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हायरार्की के बारे में समझाने के लिए मैंने यहाँ पे दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट लिए हैं और ये दोनों का, अ, गिज्मो भी है वो मैंने अलग-अलग रखा है। जैसे ये पहले ऑब्जेक्ट का गिज्मो मैंने सेंटर में रखा है और ये वाले ऑब्जेक्ट में मैंने मेरे गिज्मो को ये ऑप्शंस को यूज़ करके थोड़ा मूव किया है। तो पहले हम लोग सेंटर में जो गिज्मो है उसके बारे में देखते हैं। अगर आपका गिज्मो आप सेंटर में रखते हो और अगर इसको आप स्केल या फिर रोटेट करते हो इस तरीके से, तो आप देख सकते हो कि जहाँ पे भी मेरा गिज्मो है ये स्केल और रोटेशन वहाँ से ही होगा। Then आप इसके ऊपर अभी मैं क्लिक करती हूँ और इसका गिज्मो मैंने थोड़ा आगे मूव किया है, तो अभी मैं इसको स्केल करती हूँ तो आप देख सकते हो कि इसका स्केल किस तरीके से हो रहा है। इसको रोटेट भी करूँगी तो जहाँ पे मेरा ये गिज्मो मैंने रखा है वहाँ से ही रोटेट हो रहा है। तो इस तरीके से हम लोग का जो ये पिवट ऑप्शंस जो है, लाइक हायरार्की के पिवट ऑप्शंस काम करते हैं। यहाँ पे अलग-अलग अलाइनमेंट्स आपको मिलेगी। अ, जैसे आप अफेक्ट पिवट पे क्लिक करते हो, आपका गिज्मो यहाँ पे कहाँ पे भी है, सेंटर में लाना है तो सेंटर टू ऑब्जेक्ट आप क्लिक करोगे तो ये सेंटर में आ जाएगा। Then, uh, line to object, align to world, ये अलग-अलग ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ से आप आपके पिवट को रिसेट कर सकते हो। तो अभी मैं जो आपको बताने जा रही हूँ वो है, ये है कि यहाँ पे मेरे ये अलग-अलग मॉडल्स दिखते हैं। तो ये जो ट्रायंगल है वैसा सेम ट्रायंगल मुझे ये, अ, मेरे मॉडल में फिट करना है। तो ये जो पार्ट है, अ, मॉडलिंग का, ये मैंने हायरार्की को यूज़ करके किया है। तो अभी मैं आपको ये एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। तो पहले हम लोग इसको ऑफ करते हैं और मेरा ये जो ट्रायंगल है इसका पैरामीटर्स बराबर है, मैं इसको इसके ऊपर स्नैप करने वाली हूँ। तो स्नैप को ऑन करते हैं एस से, तो ये स्नैप हो गया। स्नैप को ऑफ कर दीजिए आप और एंगल स्नैप में जाके इसका अमाउंट यहाँ पे मैंने 90 लिया और एंगल स्नैप को ऑन करते हैं हम लोग और इसको रोटेट करते हैं। तो ये यहाँ पे मैंने फिट कर दिया इसको, लाइक इसके जगह पे लाया। तो अभी प्रॉपरली इसको जगह पे लाने के लिए मैं फ्रंट व्यू में आती हूँ, क्योंकि फ्रंट व्यू में आप अच्छी तरीके से देख सकते हो इसको। और इसका प्लेसमेंट करती हूँ यहाँ पे मैं। अभी मैं हायरार्की को यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ, क्योंकि यहाँ पे मुझे ये मेरे ऑब्जेक्ट को फिट करने के लिए मुझे मेरे एंकर पॉइंट को थोड़ा मूव करना है एंड then इसके बाद में मैं यहाँ पे स्केल करने वाली हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ पे अफेक्ट पिवट को ऑन करती हूँ और ये गिज्मो को मूव करने के लिए यहाँ पे मुझे सेंटर टू ऑब्जेक्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। तो मैंने सेंटर टू ऑब्जेक्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे मेरा, अ, दूसरा गिज्मो एक्टिवेट हो गया। तो यहाँ से मैं अभी इसको मेरे गिज्मो को सेट करने के लिए कहाँ पे भी मूव कर सकती हूँ। तो अभी मैंने इसको मूव किया। अभी मैं स्केल प्रेस आर स्केल करती हूँ इसको। तो यहाँ पे ये एक कॉर्नर में तो मेरा ऑब्जेक्ट फिट हो गया। अभी ये बाकी के दो कॉर्नर में मुझे ऑब्जेक्ट को फिट करना है। तो मैं इसको यहाँ से अगर स्केल करती हूँ तो आप देख सकते हो कि ये अभी वाई एक्सिस में ही मेरा स्केल हो रहा है। एंड then मैं इसको एक्स में थोड़ा और स्केल करती हूँ। तो यहाँ पे मेरा ये ऑब्जेक्ट फिट हो गया। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग हायरार्की को किस तरीके से मॉडलिंग में यूज़ करते हैं और हायरार्की को यूज़ करने से आपका काम जो है वो वेरी इजी और फटाफट होता है। तो इस तरीके से हम लोग ये अपने हायरार्की को यूज़ करते हैं। सो, आज के वीडियो में मैं हायरार्की के बारे में यहाँ पे ही ख़त्म कर रही हूँ। So thanks for watching my video.